हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप प्यारी प्यारी चॉकलेट बॉल्स बना सकते हैं। बहुत ही ईजी तरीका है बनाने का, और अगर आपको जानना है तो वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, इसलिए वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। हमें सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, सोशल मीडिया पे फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए फिर फटाफट से वीडियो को शुरू कर लेते हैं और आपको सिखाते हैं कि किस तरीके से बनाना है। ये है हमारी वाइट कंपाउंड और दूसरी भी है वाइट कंपाउंड, लेकिन पर्पल कलर हमने इसमें ऐड किया हुआ है। तो सबसे अपने पहले चॉकलेट को मेल्ट कर लेते हैं। सर्दियों का टाइम है, चॉकलेट बहुत जल्दी सेट होती है, तो इसलिए हम एक एक करके ही आपको दिखा देंगे। ये कंपनी का नाम आप पढ़ लेना, मैंने सिलिकॉन के मोल्ड मंगा रखे हैं। ये इसका साइज़ मैं अगर आपको बताऊं तो 20, 30, 40, 50, 60 एम एम के हिसाब से ये आते हैं। 5 का सेट होता है ये। अब प्राइस तो शायद ढाई सौ, तीन सौ या साढ़े तीन सौ के आसपास था, मुझे पड़ा था, लेकिन चलो कोई नहीं, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। और तो इसमें आप नीचे इस तरीके से चॉकलेट पाइपिंग बैग की हेल्प से पोर कर सकते हैं सब में एक साथ। और इनको अब आपको ढक्कन लगा देना है। इसके ऊपर होल भी रहता है तो उसको दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं। चलिए थोड़ी सी चॉकलेट गिर गई है, तो बहुत ज़्यादा चॉकलेट आपको नहीं भरनी है, उससे क्या होगा आपकी बॉल हैवी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा पतली रह गई तो फिर वो निकालते टाइम टूट जाएगी। ये चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। हालांकि ये सब चीज़ें प्रैक्टिस से आपको आ जाती हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। अब इसको करेंगे डिस्को डांस, जितना आप पे दम है उस <laughs> उतनी स्पीड से इसको हिलाएंगे, हिलाते रहेंगे और अच्छी तरीके से चॉकलेट को सब जगह स्प्रेड कर देंगे। देखो शक्तिमान की पावर यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ। <laughs> तो आपको भी लग रहा होगा कितनी तेज़ स्पीड है, इस फास्ट फॉरवर्ड कर रखी थोड़ी वीडियो। ठीक है जी, इसको ऐसे सेट करके थोड़ा उल्टा रख देंगे, फिर थोड़ा पलट के रख देंगे ताकि मतलब बैलेंस बना रहे, चॉकलेट एक जगह ज़्यादा इकट्ठी ना हो। और अब ये जाने के लिए तैयार है फ्रीज़र में। तो चॉकलेट हमारी इतनी जल्दी सेट हो रही है कि ऑलमोस्ट ये जम भी चुकी है, लेकिन अभी क्या करेंगे, इसको पहले फ्रीज़र में रखेंगे। इन होल का भी बहुत काम आएगा बाद में। कई बार क्या होता है चॉकलेट कम रह जाती तो इनमें से दोबारा डाल सकते हैं। फ्रीज़र में इनको रख के आते हैं। चलो फ्रीज़र में आप कम से कम 5-10 मिनट तो इनको रख ही देना ताकि ये निकलने में काफ़ी आसानी रहे। तो देखो इस तरीके से खोलते हैं, थंब की हेल्प से इसको खोल लेंगे और फिर धीरे धीरे इसको उतारते जाएंगे। बहुत पतली होगी तो इस टाइम ये टूट जाएगी, बहुत मोटी होगी तो फिर आपकी डेकोरेशन में बहुत दिक्कत करती है, गिरने के चांसेस रहते हैं। एक्चुअली क्या होता है, जब आपको बहुत सारी चॉकलेट बॉल्स बनानी है या आपने बहुत सारे डिज़ाइन देखे होंगे बैलून वाले, जिसमें बैलून पकड़ के बेबी खड़ा रहता है, तो साइड में जो बहुत सारे बैलून्स होते हैं, मैं तो वो प्रेफर करूँगा कि आप लोग वो जो थर्माकोल की बॉल्स आती हैं उसी से बनाया करें और उस पर चॉकलेट कोटिंग करके, क्योंकि वो हल्की बहुत होती है और उसमें बैम्बू स्टिक जब हम स्क्वायर लगाते हैं थर्माकोल में और वो चॉकलेट के साथ एकदम सेट हो जाता है, तो उसके गिरने के चांसेस भी कम रहते हैं और आप एक साथ बहुत सारे बना भी सकते हो उन्हें। अब ये जैसे क्या है कि अगर आपको चार पाँच बॉल या दस बॉल बनानी है तो ठीक है, तो आपको केक पे लगानी है तो आप इजीली इनसे बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन बहुत सारी जब बनानी होती है, एक साइज़ की बनानी होती है आपको, फिर इतना टाइम नहीं होता कि आप बार बार जाओ। तो काम के अकॉर्डिंग आपको प्रोडक्ट चूज़ करना होता है, ठीक है। अभी आपको इसको मैं देखो साइड से जो जॉइंट है उसके, उसको स्क्रैप कर लेता हूँ थोड़ा सा, ताकि ये फिनिश्ड हो जाए। अब इस होल के अंदर भी आप क्या करना है, आपको बैम्बू स्टिक जो है हमारी जो रखी हुई है, इसको Chocolate में डिप करके इसमें लगा देंगे तो ये चिपक जाएगी और बाहर से भी पाइपिंग बैग से थोड़ी Chocolate लगाएंगे तो सेट हो जाएगी। तो देखो पांच बॉल्स तो आपकी तैयार हो गई है, चार पांच बनानी हो एक बार में। इस, देखो इस तरीके से chocolate ball मतलब बैम्बू स्टिक लगाएंगे और भर देंगे। अब ये आ गई हमारी पर्पल Chocolate. अब आप ये पूछोगे कि कौन सा कलर यूज़ किया है, तो कलर के लिए आप देख लेना मेरी कलर वाली वीडियो है जो गार्निश मैंने बनाई है, उसमें Chocolate कलर सब दिखाए हैं मैंने कि किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो इसको इस तरीके से भी भर सकते हैं साथ के साथ। और अब ये देख लो, मैं इसको फिर से Chocolate को हर तरफ स्प्रेड करना पड़ेगा। तो ऐसे ही करते रहेंगे। जैसे हमने वाइट बना ली है, अब हम पर्पल बना रहे हैं, ठीक है। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि स्टायरोफोम बॉल जो आती है, थर्माकोल बॉल्स आती है, वो कहाँ आपको यूज़ करनी है। अगर इस तरीके की बनानी है आपको कहाँ यूज़ करनी है, कम क्वांटिटी में यूज़ करनी है तो आप इससे बना सकते हो, ज़्यादा क्वांटिटी में करनी है तो थर्माकोल बॉल यूज़ कर सकते हो। कई बार कस्टमर ये कह देता है भैया हमें तो खाने वाली बॉल ही चाहिए Chocolate की, तो फिर तो भाई आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहता, तो आपको इससे बनानी पड़ेगी। वो डबल स्फेयर जो मोल्ड आते हैं हाफ राउंड वाले, उनसे भी बन जाती है, लेकिन क्या है कि उसमें बार बार आपको Chocolate डालनी पड़ती है, उसको फिर बार बार कोटिंग करनी पड़ती है, लेयरिंग करनी पड़ती है, फिर उनको दोनों को निकाल के स्फेयर को जोड़ना पड़ता है, और उसमें वो गोल भी नहीं बनता अच्छी तरीके से, वो कुछ अंडे जैसा बनता है, तो उसमें इतना मज़ा नहीं आता। लेकिन हाँ, कई बार ऑप्शन नहीं है आपके पास, मोल्ड अवेलेबल नहीं होते, तो आपको सब चीज़ें करनी पड़ती हैं। लेकिन अगर आपके पास अच्छा एक प्रोडक्ट है जिससे आप अच्छा काम कर सकते हो, तो मेरे हिसाब से आपको उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, बार बार आपको इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और मैं बहुत ज़्यादा बोलता हूँ क्योंकि वीडियो में वॉइस ओवर करते टाइम कुछ तो बोलना ही पड़ता है। चलिए, अभी भी इसमें Chocolate हिल रही है तो इसको एक बार और शेक कर दिया है और फिर से इसको लगा देंगे अपने फ्रीज़र में। प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना आप लोग। चलिए, एक्स्ट्रा Chocolate मैं सोच रहा था कुछ होगी तो निकल जाएगी। और अब इसको भी रख देते हैं अपने डीप फ्रीज़र में। तो कलरफुल बॉल आप बना सकते हो, हालांकि बनाने में सिर्फ दस मिनट लगे हैं मुझे। ये तो मैंने आपको ट्यूटोरियल दिखा दिया है एक तरीके से, ताकि आप लोग सीख सको कि किस तरीके से आप वाइट भी बना सकते हो, डार्क भी बना सकते हो।
आप चाहे तो इसके ऊपर डस्ट लगा सकते हो ताकि ये थोड़ी शाइनी सी हो जाए, क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे हम इसमें निकाल रहे हैं, स्क्रैच आ गया, थोड़ा सा वाइट इंप्रेशन आ गया जॉइंट्स के ऊपर, तो गोल्ड डस्ट वगैरह से अगर आप इसको या सिल्वर डस्ट से थोड़ा सा एक ग्लिटरिंग इफेक्ट दोगे तो काफ़ी अच्छी हो जाती हैं फिर ये बॉल्स भी शाइनी जैसी लगने लग जाती हैं। तो मेरे को तो काफ़ी हेल्पफुल लगी है ये बनाने के लिए, क्योंकि एक बार भरो और स्प्रेड करो Chocolate और आपका केक बिल्कुल तैयार हो जाता है। केक तो नहीं पर हाँ, chocolate balls तैयार हो जाती हैं। तो इसको भी स्क्रैप कर लेते हैं और शाइन के लिए मैंने आपको बता ही दिया है। ये थोड़े से एजेस आ रहे हैं, ये तो चलो देखो आएंगे ही। और हाँ, अगर थर्माकोल वाली बॉल से बनाते हो आप, उसमें नहीं आता है, क्योंकि उसको आपने पूरा ही डिप करना होता है। बट उसमें समस्या कई बार क्या होती है, वो बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट राउंड शेप में नहीं मिलती है, छोटी मिल जाती है, जो बड़ी होती है थोड़ी सी अनइवन होती हैं। तो देखो हर चीज़ के कुछ फ़ायदे हैं, कुछ नुकसान भी होते हैं। तो देखो ये अब इसमें यहाँ पे ऐसे टूथपिक, टूथपिक तो नहीं कहेंगे, पाइपिंग बैग से Chocolate लगा के बैम्बू स्टिक को फंसा के इस तरीके से आप बैलून वगैरह जो डेकोरेशन बनती है वो बना सकते हो। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर subscribe करना ना भूलें और मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।